हेलो एवरिवन, वेलकम टू माई चैनल, आज हम बनाने वाले हैं चॉकलेट फज, यहां हम डार्क चॉकलेट की जगा मिल्क कमपाउंड से चॉकलेट फज बनाएंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, चॉकलेट फज बनाने के लिए सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, और उस में दो टेबल स्पून बटर और एट करेंगे, यहां मेरे पास यूज किया हुआ बटर पड़ा हुआ था तो मैं वही इस्तमाल कर रहे हूँ, आप अलग से बटर इस्तमाल कर सकते हैं, चॉकलेट को लाबातार चलाते रहे, वरना हमारी चॉकलेट जल जाएगी, ध्यान र वन थर्ड कॉप कंडेंस मिल्क अड़ करेंगे, और इससे अच्छे से मिक्स करेंगे, चॉकलेट मिक्षर को 5 मिनिट धीमी याश पर ऐसे ही पकाएं, अब हम इसमें वन थर्ड कोप मिल्क पाउडर थोड़ा-थोड़ा करके अड़ करेंगे, यदि हम सारा पाउडर एक सा डाल देंगे तो हमारे मिक्षर में गुठलिया बन जाएंगे इसके लिए हम थोड़ा थोड़ा एड़ करेंगे और इसे लगातार तीन से चार मिनट तक अच्छे से पकाएंगे देखिए हमारा चौकलेट का मिक्षर अब तयार हो गया अब हम इसमें एक टेबल स्पून चौ करने लगा है अब गैस बंद कर देंगे अब हम एक प्लेट लिंगे और उसमें बारिक कटा हुआ बदाम डाल देंगे अब उसके ऊपर से हमारा मिक्षर पूर कर देंगे और स्पैचुला की हेल्प से इसे अच्छे से स्प्रेट कर देंगे आप चाहे तो नाइफ की देखिए हमारा चौकलेट का मिक्षर अच्छे से स्प्रेड हो गया है तो अब हम इसे सेट होने के लिए दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे दो घंटे के बाद देखिए हमारा मिक्षर कितना हार्ड हो गया है तो अब हम इसे नाइफ की हेल्प से कट कर लेंगे अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें हमारा चॉकलेट अब कट गया है तो अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं देखिए हमारा चॉकलेट वज तयार है वो मेरी वीडियो कैसी लगी मुझे लाइक और कमेंट करके ज़रूर बताएं थैंक यो वच्ट वाच्ट मैं